तो हलो नमस्तिया स्नार्गों से सेकाल केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा के फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक डाउन हुआ जब ये लॉक डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजिटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेडर दूर गाउं में बेजा राशन करीने के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते हुए उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने का हम से कि ये मास पेना दूर टो और ये मास पेना तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया पर आ और रहायती बेवकूफी की चीज़ की दिमाग से निकल गया है और सोचा के बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात अब और से सुन नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सयम खो देना होप खो देना वो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती ही हमने इतियात नी रखा गल्ती हम से हो गई और जो नेगिटिव है और इतियात नहीं रख रहे हैं वह जल्द positive हो जाएगे ये guarantee है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से माले को माले से शेहर को शेहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट ने कि बाहर मत जाओ सोचिल कैदेरिंज ना करो यही कहा है ना दोस्त यारों से ना मिलो आईसोलेशन में रहो, घर में रहो परीवार के साथ रहो परीवार के साथ बग्द गजारो ये सब किस के लिए? उनके लिए? नई, हम सब के लिए नमास पढ़ना एक घर पे पड़ो, मुझा पाट करनी घर पे करो बच्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मरना तो एक दिन सब को है, लेकिन क्या कोई मरना चाहता है? ये यहाँ पर आके ये बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो Starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो कि गवर्मिंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है, गरेक्ट है रॉंग है नेगटिव सोच रहे हैं और पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लॉकडाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते गुरूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठों पर डंडा नहीं मारते आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं किस के लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात अमीर गरी छोटा बड़ा कम उमर हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभा रहें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें और वो भी आप नहीं निभा रहें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के भार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बाहर मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू करती है कमाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं और बैंक में काम कर रहे हैं, जिसके वज़े से आप अपने ATM और अपने आकाउंट से पैसे निकाल रहे हैं, अपने खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खतरे में धाल रहे हैं। यह कमाल है। । । डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए। नर्सेस आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमार्ट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूं जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूं क्योंकि वो भी ये जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाये पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जोड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी भैली जा रही है अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए अक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगा काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भाद वर वाप कि इतने भाद वर इतने तकत वर वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आप क्यों आप यमराज और मलेकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते हैं पढ़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं जिसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है आप रिसाइट करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लुग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे न पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहें सन्देवाद